So welcome back guys in another video. So आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप कैसे एक नॉर्मल कार बैटरी से एक यूपीएस को चला सकते हैं। आप इस यूपीएस को एज अ inverter भी यूज़ कर सकते हैं अपने घर के लिए, और ये बेसिकली कंप्यूटर्स के लिए यूज़ होती है यूपीएस, जैसे बैकअप सप्लाई देने के लिए, लेकिन आप इसे एज अ inverter भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसके कनेक्शंस को करना। तो इसके लिए हमें कुछ नहीं चाहिए, सिंपली ये मैंने एक लोड लिया है, ये नाइन वोल्ट का, नाइन वाट का बल्ब है, जिसे हम ग्लो करेंगे। इसके मैंने वायर्स इसमें सिंपली कनेक्ट कर रखे हैं। इसमें तीन सॉकेट्स होते हैं, इनमें से किसी में भी आप कनेक्ट कर सकते हैं वायर। यूपीएस की दोस्तों एक मेजर प्रॉब्लम ये रहती है कि इनकी, इनके अंदर जो बैटरी होती है सेवन एम्पियर की ट्वेल्व वोल्ट्स, तो वो ख़राब हो जाती है आफ्टर वन ईयर टू ईयर वो ख़राब हो जाती हैं और फिर वो रीयूजेबल नहीं रह पाती हैं। तो अगर आपके घर में ये वाली बैटरी पड़ी है, रखी है, तो आप इसे इसमें कनेक्ट करके ईज़िली चला सकते हैं इस यूपीएस को। और याद रखिए कि इसमें ट्वेल्व वोल्ट्स होने चाहिए। ट्वेल्व से अगर इलेवन वोल्ट्स हुए या फिर टेन वोल्ट्स हुए तो ये यूपीएस नहीं चलेगी। आप इस बैटरी को फुल चार्ज रखें। तो चलिए इसे मैं खोल के दिखाता हूँ इसके अंदर क्या क्या वायर्स होते हैं। इसमें ये बेसिकली दो वायर्स होते हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव, जो कि सिंपली यूपी, यूपीएस की बैटरी में कनेक्ट होते हैं सेवन एम्पियर की। तो हम इन्हीं वायर्स में कनेक्ट करने वाले हैं इस बैटरी के वायर्स को। सो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने बहुत ही सिंपली ये वायर्स कनेक्ट कर दिए हैं और इन पर ब्लैक टेप लगा दिया सेफ्टी के लिए, ताकि अगर हम इस कवर को बंद करते हैं तो ये किसी सर्किट से टच ना हो। तो चलिए इसे बंद करते हैं अब, और फिर मैं आपको इसे रन करके दिखाता हूँ। ये ऐसे हम क्लोज़ कर देंगे नॉर्मली। आप अगर चाहें तो परमानेंट सेटअप भी कर सकते हैं इसके लिए। यहाँ पर एक होल करके इस नॉर्मल लीड को निकाल सकते हैं बाहर, और जिससे कि आप कभी भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसे ऑन करके देखते हैं। बल्ब के वायर्स मैंने लगा रखे हैं इसमें, और जैसे कि तो देखिए दोस्तों ये बहुत ईज़िली ग्लो हो चुका है बल्ब। थोड़ी बीप कर रही है ये, लेकिन थोड़ी देर बाद बंद हो जाएगी ये। तो आप कोई भी लोड इससे लगा सकते हैं। तो ये ऐसे वर्क करती रहेगी। सो दोस्तों ये था एक बहुत ही सिंपल सा सेटअप एक नॉर्मल बल्ब को जलाने के लिए। अगर आपको इमरजेंसी में कभी ज़रूरत पड़ जा तो आप पहले वोल्टेज चेक कर लीजिए बैटरी की, और फिर उसके बाद इसे इसमें कनेक्ट कर दीजिए। तो ये UPS as a emergency power source भी काम कर सकता है हमारे लिए। So thanks for watch watching the video and don't forget to subscribe the channel. Thanks.